रविवार को gurugram में आयोजित एक कार्यक्रम के दौरान उत्साही प्रशंसकों की एक उत्साही भीड़ ने elvish yadav का खुले दिल से स्वागत किया। लोकप्रिय यूट्यूबर और हाल ही में बिग बॉस दो के विजेता बने को इंस्टाग्राम पर अपलोड किए गए एक वीडियो में कैद किया गया, जहां उन्होंने कृतज्ञता और उत्साह के मिश्रण के साथ भारी भीड़ को संबोधित किया। गहरी नीली जीन्स के साथ चिकनी काली शर्ट पहने एल्विश ने मंच पर खड़े होकर भीड़ का उत्साह बढ़ाया। क्या elvish yadav बीजेपी में शामिल हो रहे हैं? हरियाणा के सीएम खट्टर से दोबारा मुलाकात के बाद बिग बॉस विजेता ने क्या कहा? प्रशंसकों के साथ एल्विश की बातचीत। जयकारों और तालियों के बीच उन्होंने दर्शकों का गर्मजोशी से स्वागत करते हुए पूछा, कैसे हो सारे, ठीक हो? ओह, तीस दिन के बाद आया हूं मैं बाहर, है थोड़ी वाइब ना जानता। Kar Diya NaSystumm Hang. सबसे पहले आप सबको मेरा बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोगों ने टाइम निकाला मेरे लिए। आप कैसे हैं दोस्तों, क्या आप ठीक हैं? मैं आप सभी के लिए लगभग तीस दिनों के बाद बाहर आया हूं। क्या हमने सिस्टम क्रैश नहीं किया? सबसे पहले आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, सभी ने मेरे लिए समय निकाला। इस कार्यक्रम में हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर की मौजूदगी रही, जिन्होंने थोड़ी देर के लिए एल्विश के साथ मंच साझा किया, जिससे इस अवसर का उत्साह और बढ़ गया। स्वरा भास्कर ने बीबी ओटीटी दो के विजेता elvish yadav का समर्थन करने के लिए आलिया भट्ट को बुलाते हुए पोस्ट को पुनः साझा किया। उनका हालिया आईजी लाइव सत्र। एल्विश की मनोरम उपस्थिति आभासी क्षेत्र तक भी फैली हुई है। कार्यक्रम से एक दिन पहले उन्होंने एक इंस्टाग्राम लाइव सत्र आयोजित किया, जिसमें पाँच लाख पचानवे हजार से अधिक प्रभावशाली दर्शक शामिल हुए। भारी ट्रैफिक के कारण तकनीकी कठिनाइयों का सामना करने के बावजूद इस सत्र ने भारत का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला इंस्टाग्राम लाइव बनकर इतिहास में अपना नाम दर्ज करा लिया। इस मील के पत्थर ने बिग बॉस के विजेता एमसी स्टेन के पिछले रिकॉर्ड को विजयी रूप से पीछे छोड़ दिया, जिसके लाइव सत्र में पाँच दशमलव चार एक लाख दर्शकों ने भाग लिया था। दोस्तों, आप लोगों को यह जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।